गाइज अगर आप कम प्राइस में RangeRover वाला मजा लेना चाहते हैं ना, तो Tata Harrier को तो आप किसी तरह से इग्नोर कर नहीं सकते। दूसरा जो करंटली मेरे पास इसका वर्जन है, ये इसका फेसलिफ्ट वाला वर्जन है जो कि टाटा मोटर्स ने रिसेंटली लॉन्च किया है। और मज़ेदार बात यह है कि टाटा मोटर्स ने फेसलिफ्ट में इतने फीचर्स दे दिए ना harrier में कि ये जो कार है वो अब किसी एंगल से एम जी हेक्टर और एक्स यू वी सेवन डबल ओ जैसी कार से कहीं भी पीछे नहीं है। कलर ऑप्शन आप देख सकते हैं, ये वाला जो ग्रे कलर का ऑप्शन है इतना ज़्यादा अट्रैक्टिव लगता है, और उसी के साथ ये वाले जो ब्लैक कलर की थीम में एलॉय व्हील्स दिए गए ना, ये इसे काफ़ी रगेड लुक ऑफर कर रहा है। करंटली मेरे पास जो harrier का वेरिएंट है ये है इसका Fearless वेरिएंट। आपने अभी तक ज़्यादातर जो वीडियो देखी होंगी वो देखी होंगी इसके Fearless प्लस वेरिएंट की, जो कि इसका टॉप एंड वेरिएंट है। इसकी जो एक्स शोरूम कॉस्ट है ये है 24.39 लाख रुपीस। अगर ऑन रोड कॉस्ट की बात करूँ तो इसकी जो ऑन रोड कॉस्ट लाई करेगी वो करेगी Delhi रीजन में समवेयर अराउंड 29 लाख रुपीस। अब मैं जानता हूँ प्राइस जो है वो थोड़ा सा ज़्यादा ज़रूर है, लेकिन गाइज ये जो कार है ना ये अपने हाई प्राइस को जस्टिफाई करती ही करती है। जब मैं आपको इसकी फीचर बताऊंगा तो ये चीज़ आप समझ पाएंगे। सबसे पहले एक काम करो कि वीडियो को तो पहले लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस कर दो, क्योंकि harrier पे मैं सभी वेरिएंट्स पे वीडियो बनाने वाला हूं आपके लिए। अब सबसे पहले मैं बाकी फीचर्स बताने से पहले एक चीज़ आपको दिखाता हूं। ये देख सकते हैं गाइस, ये जो कनेक्टेड एलईडी डीआरएल्स मिलते हैं ना इसके, ये पहले तो अभी पहली बार कभी harrier में इंट्रोड्यूस किए गए हैं। harrier भी क्या, ये टाटा का मुझे लग रहा है सिग्नेचर टाइप का एक फीचर बन चुका है, क्योंकि अभी रिसेंटली टाटा ने नेक्सॉन में भी ऐसा फीचर दिया था और अब harrier में भी दे दिया है। तो ये ऑल द वे पूरा एरिया को ये फ्रंट से यहाँ से कवर कर लेते हैं और इतना ज़्यादा प्रीमियम लगता है ये ना डिज़ाइन। स्पेशली जब आप इसे थोड़ा डार्क में देखेंगे ना तो ये वाले जो एलईडी डीआरएल्स हैं ये बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं। अच्छा, ये वाले जो डीआरएल्स मिलते हैं ना गाइस, यहीं पे आपको सेम ही हाउसिंग में इंडिकेटर्स भी मिलते हैं इसके, और वो इंडिकेटर्स भी इसके एलईडी की फॉर्म में है, जाहिर सी बात है। तो ग्रिल देख सकते हैं, ये भी कंप्लीटली चेंज हो चुकी है। टाटा का मैसिव लोगो आपको बीच में मिल जाता है और नीचे देखेंगे तो कैमरा आपको मिलता है, यानी कि Fearless वेरिएंट में आपको कैमरा दिया गया है 360 डिग्री कैमरा के लिए। अभी मैं जब अंदर जाऊंगा तब मैं आपको दिखाऊंगा कि कितना शार्प इसका 360 डिग्री कैमरा आपको लगेगा। बाकी नीचे देख सकते हैं प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स मिल जाते हैं, वो भी आपको मिलते हैं एलईडी की फॉर्म में। फॉग लैंप्स भी मिलते हैं आपको और वो भी मिलते हैं कॉर्नरिंग फंक्शन के साथ। उसी के साथ थोड़ा नीचे देखेंगे तो यहाँ पे आपको एयर कर्टेन्स मिलते हैं और ये जो एयर कर्टेन्स है ये रियल है, बिल्कुल फेक नहीं है। तो आप ये चीज़ समझ सकते हैं कि थोड़ा सा एरोडायनेमिक कैरेक्टरिस्टिक्स इससे कार का बढ़िया बन जाता है। फ्रंट में आपको मिलते हैं इसके पार्किंग सेंसर्स। बाकी वही जो बोल्ड और मस्कुलर और एक रगेड अंदाज जो आपको मिलता था ना पहले भी harrier में, वही चीज़ यहाँ पे अभी भी कैरी फॉरवर्ड की गई है। बस डिफरेंस इतना ही है कि ये जो एलईडी डीआरएल्स कनेक्टिंग वाले मिल रहे हैं ना आपको, ये थोड़े से ज़्यादा अट्रैक्टिव भी लगते हैं और इसे थोड़ा सा फ्यूचरिस्टिक डिजाइन ऑफर करते हैं। अब गाइस जाहिर सी बात है ये जो वेरिएंट है एक फेसलिफ्ट है, यानी कि इसमें इंजन में तो कोई चेंजेस किए नहीं जा सकते, ना ही प्लेटफॉर्म में किसी तरह के चेंजेस किए जा सकते। इंजन जो है वो आपको एग्जैक्टली वही मिलेगा जो पहले मिलता था, जो कि है टाटा मोटर्स का क्रायोटेक इंजन, जो कि 170 PS of power and 350 newton metres का टॉर्क प्रोड्यूस करता है।
एटी ट्रांसमिशन भी आपको मिलता है, पर्टिकुलरली हमारे पास जो Fearless वाला वेरिएंट है इसका, ये एटी ट्रांसमिशन के साथ है, यानी कि ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन के साथ है। और इसका जो ऑटोमेटिक गियर सेलेक्टर है ना, वो मैं आपको अभी थोड़ी देर में दिखाता हूँ, वो भी बहुत ही ज़्यादा फ्यूचरिस्टिक टाइप का लगेगा। पहले बात करते हैं साइड प्रोफाइल की इसकी। तो साइड में देख सकते हैं एलॉय व्हील्स आपको मिल जाते हैं, काफ़ी मैसिव है एलॉय व्हील्स। और ये जो एलॉय व्हील्स है ये मिलते हैं आपको 18 इंचेस के। ये ग्रे कलर के साथ इतना ज़्यादा रगेड लुक ऑफर कर रहा है कि आप इन पर्सन इसे देखेंगे ना तो आप ज़्यादा इसके फ़ैन हो जाएंगे। harrier की यहाँ पे ब्रांडिंग की गई है, इनके साथ भूल जाएंगे कौन सी गाड़ी है। और यहाँ पे आपके पास कीलेस एंट्री का सेटअप मिलता है। इसे ओपन करते हैं और गाइज इंटीरियर देखेंगे ना तो यहाँ पे आपको पर्सोना इंटीरियर मिलते हैं, यानी कि देख सकते हैं आप कलर ऑप्शन कौन सा है और यहाँ पे डैशबोर्ड आपको कौन से कलर का मिल रहा है। येलो कलर का थीम दिया गया है यहाँ पे, ये भी आप देख सकते हैं, ये वाले येलो कलर के पैटर्न। डोर पे भी आप यहाँ पे देखेंगे तो ये भी येलो कलर के पैटर्न मिलते हैं। और जिस टाइप का मैं गियर सेलेक्टर की बात कर रहा था ना, वो देख सकते हैं ये आपको मिलता है। काफ़ी फ्यूचरिस्टिक टाइप का लगता है। और नॉर्मली दूसरे ऑटोमेकर्स क्या करते हैं, गाड़ी को स्पोर्टी बनाने के लिए रेड कलर के इंसर्ट्स दे देते हैं, लेकिन टाटा मोटर्स ने तो येलो कलर के इंसर्ट्स दे दिए। स्पेशली यहाँ पे भी आप देख सकते हैं स्टिचिंग आपको येलो कलर की मिलती है। साइड प्रोफाइल में गाइस देखेंगे ना गाइस, तो ये जो गाड़ी है ना वो आपको काफी हद तक some sort of RangeRover वाला फील देती है। बस एक चीज की यहाँ पे थोड़ी सी कमी आपको लगेगी कि यार ऑल व्हील ड्राइव का अगर यहाँ पे ड्राइव ट्रेन दे देता ना टाटा मोटर्स, तो थोड़ा सा कंप्लीट टाइप की फील हो जाती गाड़ी। बाकी रूफ रेल आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको रूफ रेल्स मिलती है और ये जो रूफ रेल्स है वो फंक्शनल नहीं है, ये बेसिकली सपोर्ट के लिए दी गई है। सनरूफ आपको काफी बड़ी साइज की मिल जाती है और यहाँ पे आपको शार्क फिन एंटीना मिलता है। तो बेसिकली ये वाला साइड प्रोफाइल का आपको फील आ रहा है। और ओआरवीएम्स की बात करें तो ओआरवीएम्स जाहिर सी बात है आपको ऑटो फोल्डिंग के साथ मिलते हैं और साथ ही साथ उसके नीचे आपको एक कैमरा भी दिया गया है। तो ये बात कर ली साइड प्रोफाइल की, अब चलते हैं इसकी रियर प्रोफाइल में। ये मैं टेल लैंप्स ऑन करता हूँ और ये देख सकते हैं आपको यहाँ पे टेल लैंप्स जो मिलते हैं वो कनेक्टेड की फॉर्म में मिलते हैं और इल्यूमिनेटेड है, जाहिर सी बात है। और उसके साथ आपको यहाँ पे टाटा का लोगो के नीचे एक कैमरा दिया गया है। कैमरे के साथ पार्किंग सेंसर जाहिर सी बात है आपको मिलेंगे, लेकिन जो ये नीचे वाला आप एरिया देखेंगे ना, ये पियानो ब्लैक फिनिशिंग में बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम लगता है। और स्पेशली अगेन वही वाला ग्रे कलर और ब्लैक कलर का जो कॉम्बिनेशन मिल रहा है, ये आपको थोड़ा सा एक प्रीमियम और रगेड टाइप का टच देगा। बाकी वाइपर मिल जाता है, डीफॉगर मिल जाता है, सब कुछ आपको फीचर्स मिल जाते हैं, क्योंकि जाहिर सी बात है ऑलमोस्ट टॉप वेरिएंट ही आप इसे मान सकते हैं, Fearless वेरिएंट है। और एक चीज़ यहाँ पे थोड़ा सा मिसिंग है, वो है पावर टेल गेट। यहाँ पे आपको एक रिक्वेस्ट सेंसर दिया गया है, ये आप कुछ ऐसे खोलेंगे, आपको मैनुअली इसे ओपन करना पड़ेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपको पावर टेल गेट का कोई भी फीचर अवेलेबल नहीं है इस पर्टिकुलर वेरिएंट में। बाकी पार्सल ट्रे तो आपको काफ़ी बड़ी साइज़ की मिलती है। बूट स्पेस की बात करें तो 445 लीटर्स का आपको काफ़ी बड़े साइज़ का बूट स्पेस मिलता है। बाकी आप चाहे तो इसे थोड़ा सा फ्लैट फ्लोर टाइप का बना सकते हैं, कुछ ऐसे। अगर आपको लोडिंग लिप कम करना है, बेसिकली फ्लैट तो अभी भी नहीं बनाए, थोड़ा सा इंक्लाइंड है यहाँ पे, स्लोप है, लेकिन आप देख सकते हैं फिर भी आपका लगेज यहाँ से उठा के आप यहाँ पे प्लेस कर सकते हैं। अच्छा, इसे आप ऐसे नॉर्मल रख देते हैं। ये देख सकते हैं JBL का आपको यहाँ पे स्पीकर सिस्टम मिल जाता है इसको। और अब इसे बंद कर देते हैं। बंद करने के लिए आपको मैनुअली इसे करना पड़ेगा कुछ ऐसे, और बहुत ही ज़्यादा हैवी है इसका tailgate. Five star rating guys achieve कर लिया Tata Harrier ने भी और सफारी ने भी। तो सेफ्टी का जो कैरेक्टर टाटा मोटर्स हमेशा से अपनी कार में ऑफर करता है, वो भी एक ट्रस्टेबल फीचर बन जाता है ऐसी कार्स को लेने का। कलर आपको कौन सा मिल रहा है? बाहर मिल रहा है ग्रे कलर, और ये डैशबोर्ड कौन सा है? ये आपको येलो कलर की फॉर्म में मिल रहा है। तो ये भी काफ़ी ज़्यादा यूनिक लगता है। अब अच्छा है या बुरा है ये सब्जेक्टिव चॉइस है, काफ़ी लोगों को पसंद आएगा, काफ़ी लोग बोलेंगे कि यार ये येलो कलर की जगह कोई और कलर का ऑप्शन दे दिया होता तो अच्छा होता। एनीवे इन पर्सन जब इसे देखेंगे तो शायद आपको अच्छा ही लगेगा, 90% मैं श्योर हूँ। फ्यूचरिस्टिक टाइप का यहाँ पे आपको ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन मिलता है, ये आपको 680 ट्रांसमिशन मिलता है, पहले भी harrier में आता था और बहुत ही ज़्यादा अच्छा वर्क करता है। पी मोड आपको डिफरेंट दे दिया गया है थोड़ा सा यहाँ पे, तो आपको जैसे पार्किंग मोड पे रखना है तो आप ऐसे बटन को प्रेस करके इसे पी मोड पे डाल सकते हैं। बाकी आपको ईपी भी मिलता है और ये ऑटो होल्ड मिलता है, ये टेरेन रिस्पॉन्स मोड मिल जाते हैं। एक बार मैं इग्निशन ऑन करता हूँ इसका, नॉर्मल मोड पे है अभी, ये वेट मोड हो गया, ये रफ मोड हो गया। बाकी वायरलेस चार्जिंग का आपको यहाँ पे फीचर मिल जाता है, टाइप सी का पोर्ट मिल जाता है। इंफोटेनमेंट सिस्टम की बात करें तो गाइस 12.3 इंच का यहाँ पे आपको काफी बड़े साइज का इंफोटेनमेंट मिलता है। JBL का आप मोड्स देख सकते हैं यहाँ पे आपको मिल जाता है, यानी कि आपको यहाँ पे एयर प्यूरिफायर मिलता है, क्लाइमेट कंट्रोल मिलता है ऑटोमेटिक वाला, और ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल है ना गाइस वो आपको बेस वेरिएंट से ही मिल जाता है। ये जो क्वालिटी की मैं बात कर रहा हूँ ना 360 डिग्री कैमरा की, वो इतनी ज़्यादा अमेजिंग है कि आप देख सकते हैं कि पूरा जो ये थ्री डी व्यू है ना, या बर्ड व्यू कह ले इसको, ये विदाउट एनी लैग ऐसा वर्क करता है कि आप, आपको शायद ही इस सेगमेंट की किसी कार में इतना ज़बरदस्त थ्री डी व्यू ऑफर होगा। हेक्टर में होता है, मुझे पता है, बहुत ही ज़्यादा क्लियर है, लेकिन हेक्टर का अगर आप थ्री डी व्यू चेकआउट करेंगे ना तो थोड़ा सा वो लैग करता है स्लाइटली, बहुत स्लाइटली, लेकिन इसमें आपको वो लैग भी नहीं मिलता है। इतना ज़बरदस्त इसकी क्वालिटी लगती है। अब ये हो गया रिवर्स मोड, पार्किंग मोड पर जैसे मैंने आपको बताया ये बटन प्रेस करना है और ये हो गया पार्क मोड पर लग चुकी है गाड़ी। और ये आपको स्टीयरिंग व्हील जो है ना वो आपको फ्लैट बॉटम मिलता है, टाटा नेक्सॉन वाला ही मिलता है, इल्यूमिनेटेड मिलता है, टाटा का मिडिल में लोगो मिलता है। एक चीज यहाँ से मिसिंग है जो है एडास वाली फीचर, जो कि आपको टॉप वेरिएंट में मिलेंगे, Fearless प्लस वेरिएंट में मिलेंगे। यहाँ पे आपको नॉर्मल क्रूज कंट्रोल मिलता है। बाकी जैसे ही मैं इसका इंडिकेटर प्रेस करता हूँ ना तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ब्लाइंड व्यू कैमरा भी आपको मिल जाता है, या ब्लाइंड व्यू मॉनिटर आप किसे कह सकते हैं, स्पेशली उन लोगों के लिए जो कि रिसेंटली गाड़ी ड्राइव करना सीखे हैं। ये आप इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखेंगे तो आपको मिलता है मैसिव 10.25 इंच का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, काफी बड़े साइज का है और काफी ज्यादा इंफॉर्मेटिव है। इसके अलावा पैडल शिफ्टर्स भी गाइस यहाँ पे आपको दे दिए गए हैं, ये देख सकते हैं। ऑटोमेटिक वेरिएंट है तो जाहिर सी बात है यहीं पे आपको पैडल शिफ्टर मिलने वाले हैं। मेमोरी सीट का यहाँ पे आपको फीचर मिल जाता है, वेंटिलेटेड सीट्स का आपको यहाँ पे फीचर मिल जाता है। इतने बड़े साइज की पैनोरामिक सनरूफ दे दी गई है, ये देख सकते हैं। उन लोगों के तो मजे आ गए बिल्कुल ही जो पैनोरामिक सनरूफ के शौकीन है। इसमें जो आपको एयरबैग्स मिलते हैं वो मिलते हैं सिक्स एयरबैग्स। और बाय द वे मैं आपको बता दूं कि ये जो कार है वो आपको बेस वेरिएंट से सिक्स एयरबैग्स ऑफर कर रही है, लेकिन जो इसका टॉप एंड वेरिएंट है ना, जो Fearless प्लस वेरिएंट है, उसमें आपको सेवन एयरबैग भी मिलते हैं। सेवन अगर आप पूछ रहे हैं कौन सा है तो मैं आपको बता दूं कि नी एयरबैग ड्राइवर के लिए वहां पे दिया गया है, जो कि सेफ्टी को थोड़ा सा और इंप्रूव करता है, और वो Fearless प्लस वेरिएंट में आपको मिलेगा, इसमें आपको नहीं मिलेगा। ऑटो डिमिंग IRVM आपको मिल जाता है। बाकी यहाँ पे आपको ब्लैक रूफ मिलती है, तो ब्लैक इंटीरियर आपको यहाँ पे मिल जाते हैं येलो कलर की फिनिशिंग के साथ, जो कि प्रीमियम भी लगते हैं, लेकिन थोड़ा सा क्लॉस्ट्रोफोबिक वाला फील देते हैं, मतलब कि आपको रूमी रूमी फील नहीं होगा जैसे कि आपने देखा होगा कि बीच इंटीरियर आपको थोड़ा सा रूमी रूमी फील होते हैं। I am sure आपको थोड़ा सा डार्क सा फील हो रहा होगा। डार्क सा फील क्यों हो रहा है ये देख सकते हैं। राइट साइड में क्या है मेरे, ये आपको सन ब्लाइंड मिलता है, मैनुअल सन ब्लाइंड, जो कि आपको harrier में अब इनबिल्ट दे दिया गया है। एक अमेजिंग चीज दिखाऊं मैं गाइस आपको, यहाँ पे जो आपको एम्बिएंट लाइटिंग मिलती है ना, ये आपको सनरूफ के साइड में भी मिलती है, पूरी पेरीफेरी में मिलती है। ये देख सकते हैं गाइस आप, इतनी ज़्यादा अच्छी लगती है। ऑल्दो अगर मैं बात करूँ फिट एंड फिनिशिंग से रिलेटेड, तो वहाँ पे ना काफ़ी सारे मिक्स रिएक्शन आ रहे थे लोगों के। सही मायनों में ऑनेस्टली मैं आपको बताता हूँ, अगर मुझे कोई कमी दिखती तो मैं आपको डेफिनेटली बता देता, बट सही मायनों में मैंने अभी तक पूरी गाड़ी को जब इवेल्युएट करा तो सबसे पहले मैंने वही करा था कि कहीं फिट एंड फिनिशिंग का कोई स्कोप तो नहीं है इसमें। तो मुझे तो यार ऐसा कुछ नहीं दिखाए। डेफिनेटली जिन्हें दिखा होगा उनकी एक अलग बात है, बट मुझे यहाँ पे नहीं मिला है देखने को। तो वो चीज़ डिपेंड कर सकता है आपके प्रोडक्ट पे, कभी कभी ऐसा कुछ प्रोडक्ट निकल आता है, बट ओवरऑल मुझे अभी तक फिट एंड फिनिशिंग में कोई इशू नहीं मिला है। इंटीरियर देख सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है, प्रीमियम लग रहा है और फ्यूचरिस्टिक लग रहा है। बाकी स्पेस में harrier में I don't think कि पहले भी कोई कंप्लेन नहीं थी, अभी भी नहीं है। लेग रूम डिसेंट है, हेड रूम डिसेंट है और शोल्डर रूम डिसेंट है। हाँ, अगर आप एम जी हेक्टर से इसे कंपेयर करते हैं तो डेफिनेटली वहाँ पे आपको स्पेस थोड़ा सा ज़्यादा ही मिलने वाला है। और साथ ही साथ गाइस आर्मरेस्ट भी यहाँ पे आपको मिल जाती है दो कप होल्डर्स के साथ। एसी तो आपको पता है यहाँ पे तो मिलता नहीं है harrier का, इस साइड आपको मिलता है साइड में, और एसी का जो थ्रो है वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। टाइप सी के पोर्ट मिलते हैं। यहाँ पे आपको थर्ड पैसेंजर के लिए थोड़ा सा अनकंफर्टेबल फील होगा, बट बहुत ज़्यादा नहीं होगा। तीन पैसेंजर आराम से यार इसमें बैठ ही जाएंगे।
तो गाइस देखा ना आपने Tata Harrier का ये जो Fearless वेरिएंट है, ये अट्रैक्टिव इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि इसका प्राइस जो है वो टॉप वेरिएंट के कंपैरिजन में थोड़ा सा कम जरूर है, लेकिन फीचर्स जो है वो ऑलमोस्ट आपको टॉप वेरिएंट जैसे ही मिलने वाले हैं। अब मुझे पहले तो आप नीचे कमेंट्स में जरूर बताएं कि ये कलर ऑप्शन आपको कैसा लग रहा है, फीचर्स कैसे लगे आपको नई वाली Tata Harrier के। मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब इसलिए कर लो क्योंकि सभी वेरिएंट्स पे इसकी वीडियो आने वाली है हमारे चैनल पे, और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। Thanks for watching.